हेलो गाइस, तो आज हम HTET के रिगार्डिंग बात करेंगे कि HTET में हमें कितना पढ़ना चाहिए, कौन सी बुक से पढ़ना चाहिए और कहां कहां से कौन से टॉपिक कवर करने चाहिए। ठीक है, हमें कौन कौन सी बुक हैं इसमें जो यूज़ करनी चाहिए। ठीक है, तो हम आज HTET के रिगार्डिंग बात करेंगे कि मैंने कहाँ से प्रैक्टिस की थी, कहाँ कहाँ से मैं पढ़ी थी। ठीक है, तो सबसे पहले आपको सबको ना पता होना चाहिए कि एक प्रीवियस ईयर तो आपके पास ज़रूर होना चाहिए। आप लेवल 2, लेवल 3, लेवल 1 जिसका भी आप एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, ठीक है, उसका प्रीवियस ईयर आप किसी का भी ले सकते हो। मैंने जो है ये आर गुप्ता का लिया था, ठीक है, TGT science का और PGT का भी ले लो, जिसका भी आप प्रैक्टिस कर रहे हो ना, प्रीवियस ईयर तो आपके पास एक होना ही चाहिए, जिसमें आपको प्रीवियस ईयर के MCQ से पता चल जाता है कि बार बार कौन सा तो जो क्वेश्चन है वो रिपीट हो रहा है, कौन से जो टॉपिक है ना वो इम्पोर्टेंट है। आपको एक बार पता चल जाता है प्रीवियस ईयर से कि कौन सा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, कहाँ कहाँ से आपको कितना तैयारी करनी है। तो आपको एक प्रीवियस ईयर आप सबके पास होना चाहिए। आप किसी का भी ले सकते हो, आर गुप्ता का ले सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे, जो भी आपको सुटेबल हो, जो भी आपके आसपास अवेलेबल हो, आप वो ले सकते हो। आप प्रीवियस ईयर तो सबके पास एक होना ही चाहिए। ओके, उसके बाद है, ठीक है, एक मैंने CTET में और HTET में दोनों का दे रखा था, ये भी यूज़ करके देखा है। ठीक है, इसमें 2022 से लेकर 2014 तक के सारे पुराने जो हैं पेपर्स हैं। ठीक है, इसमें CTET के भी अवेलेबल हैं और इसमें HTET के भी हैं और इसमें UP TET, all TET के लिए है मतलब ये। ठीक है, इसमें सारे टेट्स के एग्जाम हैं। एक मेरे पास ये भी था जो कि मैंने यूज़ किया था, ये CTET के लिए भी, HTET के भी, सबके लिए है। ठीक है, उसके बाद मैंने haryana जो GK है वो इस बुक से पढ़ी थी, जो सामान्य ज्ञान की सिंपल सी बुक है। ठीक है, अरिहंत की है ये बहुत ही पुराना एडिशन है, आप भी एक नया एडिशन भी ले सकते हो, आजकल तो नए एडिशन आए हुए हैं, लेकिन ये बहुत अच्छी बुक है। मैंने तो अरिहंत की बुक से सामान्य ज्ञान पढ़ी थी। वैसे ही HTET के अकॉर्डिंग आप पढ़ रहे हो तो प्रदीप सर की जो क्लासेस हैं वो भी काफ़ी है, अगर आप उसको 2-3 बार देख लेते हो यूट्यूब पे तो वो भी काफ़ी है। लेकिन मैंने ये भी पढ़ी थी और हैंडमेड जो उस क्लास के नोट्स भी बनाए थे, मेरे पास वो नोट्स भी अवेलेबल हैं। ओके, उसके बाद आता है मैंने reasioning की थी। reasioning के मैंने ऑनलाइन क्लासेस देख देख के कुछ नोट्स बनाए थे। ठीक है, मैंने reasioning के अपने पर्सनल नोट्स बना रखे हैं, मैंने यहाँ से की थी। वैसे ये नोट्स अवेलेबल है मेरे पास, मैंने बना रखे हैं, जिसको भी चाहिए आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, मैं आपको भेज दूंगी। ठीक है, इसका कोई चार्ज नहीं लूँगी मैं आपसे, ये फ्री नोट्स हैं, मैं आप सबको दे सकती हूँ। सारे इसमें सारे जो टॉपिक है मैंने कवर किए हैं HTET के अकॉर्डिंग। ठीक है, और जो reasioning में हर एक पेपर के अकॉर्डिंग है भाई, reasioning इससे बाहर कहीं से भी नहीं आती। मैंने कंप्लीट नोटबुक है जो reasioning की बना रखी है, मैंने एक एक क्वेश्चन से जो इस टाइप से बना रखे हैं, कवर कर रखे हैं सारे, हर टाइप के क्वेश्चन है इसमें। reasioning के नोट्स है, मॉक टेस्ट भी है इसमें। ठीक है, मैंने मॉक टेस्ट भी लिख रखे हैं इसमें कि जोन सा मॉक टेस्ट, 8 मॉक टेस्ट डाल के मैंने इसमें। ठीक है, हर एक टेस्ट में 10 क्वेश्चन हैं जो कि प्रीवियस ईयर्स में आए हुए हैं। ठीक है, मैंने reasioning के अपनी नोट्स बना रखे हैं। साइंस के लिए मैंने NCERT की बुक्स यूज़ की थी 6 से लेके 12 तक, क्योंकि मैंने TGT और PGT की तैयारी की थी तो 6th से लेके और 12th तक मैंने साइंस की अपनी NCERT की बुक्स यूज़ की थी। NCERT की बुक्स है ना सबके लिए इंपॉर्टेंट है, सबको NCERT में से ही पढ़ना चाहिए, इससे बाहर कुछ नहीं आता। हालांकि एक दो क्वेश्चन टफ होता है, लेकिन वो भी अगर इसको ध्यान से पढ़ते हैं तो कवर हो जाता है। तो आपको NCERT ही बताऊंगी मैं तो, कि NCERT से ही पढ़ो, NCERT important है, ठीक है। उसके बाद आता है maths. Maths की मैंने कहाँ से की थी, maths के मैंने खुद के नोट्स बनाए हैं भाई, ठीक है। ये सारे मैंने प्रीवियस ईयर्स के और वैसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस है मैराथन क्लासेस देख देख के यूट्यूब से या कुछ इंपॉर्टेंट टीचर्स के जहाँ से कोचिंग वगैरह ली थी, मैंने इंपॉर्टेंट नोट्स बना रखे हैं maths के, ठीक है। सारे maths के वहीं से मैंने नोट्स बना रखे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने तो यहीं से पढ़े थे, इसके बाद मैंने कहीं कहीं नहीं पढ़ा और यहीं से मैंने प्रैक्टिस की थी पढ़ पढ़ के। Maths जितना आप प्रैक्टिस करोगे ना उतना इंपॉर्टेंट। आप वैसे कोई भी किसी भी उसकी राइटर की ले सकते हो maths की भी प्रैक्टिस के लिए बुक, या यूट्यूब पे देख देख के आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। मैंने तो यही पढ़ी थी, इनसे बाहर कुछ नहीं आया था, इनसे इनके अंदर से आ जाता। बस सबसे इंपॉर्टेंट आप प्रीवियस ईयर लगाइए, आपको पता रहेगा, मॉक टेस्ट लगाइए कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हो, उस अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी कीजिए, ठीक है। जो है HTET में यही आता भाई। CDP है, CDP मैंने तैयार की थी, एक कुछ बुक्स पढ़ी थी, लेकिन मैंने ज़्यादातर है निशा शर्मा मैम के नोट्स बना रखे हैं। निशा शर्मा मैम है जो अचीवर्स अकेडमी वाली, वहाँ से उसकी मैराथन क्लास देखी थी, यूट्यूब वीडियोस देखी थी, वो बहुत अच्छा पढ़ाती हैं, वहाँ से मेरी CDP cover हो गई थी। हिंदी इंग्लिश आप जनरल कहीं से भी कर सकते हो, जो भी आपको सूटेबल लगे 8th class तक है, कहीं से भी आप हिंदी की कोई बुक ले सकते हो, इंग्लिश की ले सकते हो। प्रीवियस ईयर उनमें इंपॉर्टेंट है, मैंने प्रीवियस ईयर यहीं से लगाए थे, हिंदी के, इंग्लिश के, मैथ के और सारी चीज़ के, ठीक है। reasioning के भी, reasioning और maths के मैंने अपने नोट्स बना रखे हैं, CDP के मैंने अपने नोट्स बना रखे हैं। अगर जिसको भी चाहिए हो तो आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है, कमेंट करके बता देना। बाकी मैंने प्रीवियस ईयर्स लगाए थे और यही सब फॉलो किया था। और निशा शर्मा अचीवर्स अकेडमी से मैंने CDP ली थी, ठीक है। और reasioning और maths के मैंने नोट्स बना रखे हैं, CDP के नोट्स बना रखे हैं, प्रीवियस ईयर मैंने यहाँ से लगाए थे, यही सब फॉलो किया था। आप इस पैटर्न से फॉलो करके देखिए एक बार, आपका जरूर क्रैक होगा HTET. ओके, बाकी किसी क्यूरी के लिए मुझे कमेंट करके बता सकते हो जो भी आपको क्वेश्चन मुझसे है। Okay, thank you.